नमस्कार दोस्तों मैं इंकुर उपाथ्याई स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में यहाँ आप सभी के साथ डिसकस करने वाला हूँ कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिनमें भारी पिटाई पड़ रही है स्टॉक्स के बारे में बात करूँँगा जिसका नाम है Z Entertainment इस स्टॉक में 15% का लोउर सरुक्ट लग जगा है स्टॉक में शुरुवाद में 10% का सरुक्ट लगा जिसके बाद थोड़ी देर बाद 15 मिनिट का बारे मीं जो सरुक्स में नहीं होते है उनमें तो एक fixed circuit होता है like हो सकता है वो 5% का हो 10% का हो या फिर 20% का हो इससे जादा का नहीं होता है ठीक है 15% का भी नहीं होता है 20 का होता है या 10 का होता है या फिर 5 का होता है अगर मालो किसी cash वाले stock का 20% का maximum circuit है तो वो 20% गिरने के बाद और नहीं गिर सकता circuit खुलेगा तो वो 19% मतलब कम ही होगा गिरेगा नहीं extra लेकिन जो FNO में stocks होते हैं इनमें कोई circuit नहीं होता है इनमें circuit होता जरूर है लेकिन वो 15 मिनट बाद open होता है और वो additional 5% में लग जाता है मैं आपको समझाता हूँ कैसे इसी का example ले लेते है stock की बात की जाए तो अभी 15% नीचे है circuit पे है 15 मिनट बाद ये revise होकर 20% का circuit हो जाएगा मतलब lower circuit लगेगा ये नहीं कह रहा हूँ मैं लेकिन circuit filter revise हो जाएगा फिर ये चाहे तो 5% और गिर सकता है इसी तरीके से उसके again 15 मिनट बाद अगर circuit लगता है in case तो again 15 मिनट बाद वो 5% के लिए और भढ़ जाएगा तो future and options वाले shares में कोई circuit नहीं होता है ये एक दिन में चाहे तो 50% भढ़ सकते हैं 50% गिर सकते हैं और फिर double गिर हो जाएं या पूरा ही खतम हो जाएं वो कोई नहीं जानता आपको याद होगा IRCTC जब convenience fee share करने की बाद होई थी तो 36% टूटा था सब छोड़ दो Z entertainment याद कर लो जब merger की खवर आई थी तो एक दिन में 50% भागा था याद है आपको 200 रुपे से ही 400 रुपे हो गया था same day double हो गया था almost almost दो दिन के अंदर तो circuit इन में नहीं होता है अभी 15% नीची है 15 मिनट बाद circuit open होगा और मेभी हो जाए 20% नीची हो जाए फिर भी 15 मिनट बाद open होगा तो कितना गिरेगा हमें आपको नहीं पता है हम दो terminate कर रहे हैं इस merger को जिसके बाद Z entertainment के share धारकों को बड़ा जटका लगा क्यूं? क्योंकि ये share में जितनी buying है न almost 50% बड़े लोगों की buying केवाल इसलिए कि Sony और Z का merger हो रहा है और इस merger के बाद ही इसमें बड़ी तेजी है ये सब का मानना था पूरा बजार ही एक्सपेक्ट करके चल रहा था लेकिन हुआ है उसका विपरीत cancel हो गया merger और किसी को कुछ scope दिखती नहीं है इसमें ठीक है? तो market उसको काफी sharply ले रहा है और ये मेरे को उमीद भी थी बट मेरी उमीद ये थी कि दोस्तों पर आगे रुक जाना चाहिए लेकिन ये नहीं रुक रभी या ये तो circuit मार रहा है तो मैंने आपसे कल भी गाता कि एक चीछ जो आपको बिल्कुल सोच लेनी है वो ये कि मैं खरीदूगा नहीं मैं bottom fishing नहीं करूँगा, averaging नहीं करूँगा कुछ भी हो जाए क्योंकि मतेजी का सबसे बड़ा जो reason था, वो reason रहा ही नहीं अब अगर वैसे तो जो जी है, उसने काई कि हम sony के खिलाफ legal action लेंगे कि ये ऐसे कैसे जा सकते हैं, ऐसे कैसे कर सकते हैं हम पूरी कारवाई कर रहे हैं, पैसा कर रहे हैं ऐसे कैसे अट सकते हैं, back off नहीं कर सकते तो अब इस legal कारवाई में अगर कुछ अच्छा आ गया, तो वापस भागेगा, otherwise मैं इस stock में कुछ ज़्यादा खास interested हूँ नहीं इस बीच में एक और interesting update देना चाहता हूँ, market को लेकर, nifty, bank nifty सब लाल निशान में फिसल गया है तो एक मात्र में शायद आपके साथ बंदा था, जो कल भी गया रहा था, कि मैं market को लेकर ज़्यादा खास confidence नहीं रखता हूँ IFIA इस बेच रहे हैं, DIA इस बेच रहे हैं, तो फिर मैं किस बेच पर कहूँ, मैं global संकेद में यह तो नहीं कह सकता है global संकेद बहुत अच्छे है, market भागेगा अरे यार, add-end buying selling पर ही चलना है आपका बजार और global संकेद भी क्या, Asia Pacific market ही तो उपर था हम भी Asia में, लेकिन हम कभी उन्हें follow नहीं करते हैं हम ने कभ एंग सेंग को या फिर शंगाई को follow कर लिया कभी नहीं किया, हम तो वो अमेरिका में डाउ जो देखते हैं, वो कितना भागा है, 100 पॉइंटी तो बागा है कुछ जादा खास तो बागा नहीं है, तो फिर किस रेंजन से हम लोग कहीं नहीं वो है कि कल भी उपर था और आज भी उपर है, तो उसका contribution दिखागे, gift nifty 200 point उपर दिख रहा था, बट वो बापस नीचे आना था, जो कि आज चुका है, तो मैं उतना खास कुछ हूँ नहीं अभी positive mood माहल लेकर, मैं bottom fishing averaging नहीं करनी चीए, भाव बहुत अच्छा लग रहा होगा आपको, लेकिन नहीं करनी चीए, क्योंकि जिस हिसाब से भाव उपर गया था, वो चीजी नहीं रही है, तो यह मेरी तरब से आपके लिए डीटेल वीडियो थी, होब आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी, thank you so much for watching this video, have a great day guys